Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. आप सभी को जय श्री राम। चलिए फ्रेंड, आज बनाते हैं भंडारे वाली आलू गोभी की सब्जी एकदम खिली खिली। एक बार बना लेंगे तो आपके घर में सब तारीफ़ करते रह जाएँगे। चलिए इस सबसे पहले हम गोभी को अच्छे से साफ़ करके इसे काट लेंगे। इसे पहले चेक करके ही काटेंगे ताकि इसमें कीड़े वगैरह ना हो और इसे हम ना ही ज़्यादा छोटे पीसेस करेंगे, ना ही ज़्यादा बड़े पीसेस रहने देंगे और गोभी को हम पहले काट के रख लेंगे। चलिए इसमें हम डालेंगे गोभी का डंठल भी। गोभी का डंठल बहुत पसंद आता है हमारे घर में। और इसे हम पहले गर्म पानी में पाँच मिनट के लिए अलग साइड रख देंगे। अब काटेंगे आलू। आलू को मैंने एक लिया है, मोटा आलू था और इसे भी हमें छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। एक लेंगे हम टमाटर। टमाटर को भी हमें छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। एक बार आप ज़रूर इस तरीके से कैसे बनाइए, आपको बहुत टेस्टी गोभी बनेगी। और यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च ली है, इसको भी हमने छोटा छोटा चॉप कर लिया है और छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिया है, इसे हम छोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। अब हम गैस पे चढ़ाएँगे कढ़ाई, इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा दो बड़े चम्मच ऑयल। इसे गर्म होने के बाद आलू और गोभी को हम फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। इसे हम लगभग लाल होने तक फ्राई करेंगे। इसे चलाते हुए हमें ऑयल में फ्राई करना है। फ्राई करने से इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है और गोभी भी खिली खिली बनती है। और यहाँ पर डाल देंगे हम आधी कटोरी मटर। मटर को भी यहाँ पे ही फ्राई कर लेंगे। जब भी आप गोभी बनाएँ तो आप गोभी को, आलू को फ्राई करके ही बनाएँ, बहुत टेस्टी गोभी बनेगी। चलिए गोभी हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है, इसका कलर भी चेंज हो चुका है थोड़ा सा। अब इसे निकाल लेते हैं हम एक प्लेट में। वापस से उसी कढ़ाई में हम छोड़ेंगे ऑयल। ऑयल आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और यहाँ पे डालेंगे जीरा, साबुत खड़ी मिर्च और एक तेज़पात का पत्ता स्वाद के लिए डालेंगे यहाँ पे हम हींग। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है सब्जी में। और जो चॉप किए हुए टमाटर हैं उसे भी हम यहाँ पर डाल देंगे। अदरक, हरी मिर्च को भी इसी में डाल देंगे। साथ में इनको चलाते हुए कुक करेंगे। अब इसमें डालेंगे हम मसाले। एक चम्मच डालेंगे हम धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और अच्छा कलर देने के लिए इसमें डालेंगे हम आधे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा डालेंगे पानी। पानी डालकर मसाले को हमें अच्छे से चलाना है। अब यहाँ पर हम लेंगे स्वाद अनुसार नमक। यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच से थोड़ा ज़्यादा नमक। चलिए मसालों को अच्छे से हम कुक होने देते हैं। इसे ढककर हम एक मिनट के लिए छोड़ देते हैं। अब चेक करते हैं हम, देखिए मसालों पे, ग्रेवी पे एकदम से ऑयल ऊपर आ गया है और ये हमारा मसाले भी कुक हो चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे गोभी आलू की जो हमने फ्राई करके रखे थे।
मसाले में डाल के गोभी आलू को और अच्छे से हमें मिक्स करना है। अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा like, share, comment and subscribe कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। देखिए गोभी को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसमें हम थोड़ा सा ही पानी डालेंगे ताकि हमें सूखी वाली गोभी बनानी है। बस इतना ही डालेंगे जिससे हमारी गोभी अच्छे से गल सके। माप में बताऊँ तो एक चौथाई कप पानी डाला है हमने इसमें और इसे हम ढककर अच्छे से कुक होने देते हैं। और एक गैस की फ्लेम को हमें लो टू मीडियम ही रखना है और इसे बीच बीच में चलाते हुए पकाएँगे। आप सबके सपोर्ट से मैं और अच्छी अच्छी वीडियो लाती रहूँगी, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने फैमिली मेम्बर्स को शेयर कीजिए। इसे हमें बीच बीच में चलाते हुए ऐसे ही कुक करना है। देखिए अभी हमारी गोभी नहीं हुई है। अब इसमें डालेंगे हम एक पिंच गरम मसाला। गरम मसाला मैंने यहाँ पे थोड़ा ही डाला है, आप चाहें तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। लीजिए हमारी गोभी बन के तैयार हो चुकी है। एकदम सूखी सूखी पूड़ी से खाने वाली, बिल्कुल भंडारे वाली गोभी हमारी बन के तैयार हो चुकी है। एक बार आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपकी गोभी खिली खिली बनेगी और सब मेहमान आपकी तारीफ़ करते जाएंगे। देखिए लग रही है ना बिल्कुल इंस्टेंट सी gobhi ki sabzi, एकदम खिली खिली बिल्कुल भंडारे वाली। आप सबको कैसी लगी ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.